मैं जिन्होंने हमें मान सम्मान दिया हम पर फूलों की बर्शा की हम को अपने अपने कहीं ना कहीं बुला के मान सम्मान दिया हमारी इज़त की मैं उनको तो बदाई देना ही चाहता हूं दिल से लेकिन जिन्होंने हमको गालियां दी हमारे बारे में अपत्ती जनक टिपनियां की अनाप्षना बोला परसनल लाइफ के बारे में उनको भी मैं कहता हूं कि वो भी उनका भला हो बीएसपी कॉंग्रेस यह सब कठे थे इनकी पीसी लग लग होती थी बस एक गंटा पीसी में गैप होता था पॉंटेंट से में होता था एक दूसरे को देते थे यह अब तुम ले जाओ यह गालियां मैंने दिया यह अब तीन बज़े देते ना वो ही गालियां चार आजाएंगी भी कोई नि मान रहा था 29 में आ जाएंगी तो हर इलेक्षन का सेनरियो लग लग होता है जो 50 साल से कॉंगरिस के पास थी और कोई परचाड करने भी नहीं जाता था बोर्ट मांगने भी नहीं जात नहीं इस बार हम उनको हैंकार नहीं करना है अभी तो हमारी जम्मेदारी बड़ी है और ज्यादा मेनस से काम करना है अब जलंदर वालों ने इतना मान समान किया जलंदर वालों ने इतना ब्रोसा किया उमीद और आस जगी है तो हमको और जम्मेदारी से काम करना होगा अब उनको शायद पता चल गया होगा कि ये बातें पुरानी हो चुकी है कि किसी पर कोई भी इल्जाम लगा दो ये हो गया वो हो गया लोग इस पर ध्यान नहीं देते लोग ये चाहते हैं जी हमारे बच्चे को पढ़ाई अच्छी मिलेगी हमारे बच्चे को रोजगार मिल किसी भी नई सरकार के लिए पहला साल बहुत कठिन साल होता है बहुत कठिन क्योंकि पुरानी सरकार ने जितने भी गलत काम किये थे पुरानी सरकारों ने वो हमने एक तरह से लीगेसी की तरह हमने इनहरिट किये थे और बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी उन सारी प्रॉब्ल बातावरन क्रियेट किया कि जितने काम किये हम तो केवल काम की राजनीती करते हैं ना हम धर्म की राजनीती करते हैं ना हम जात की राजनीती केवल काम हमारे कामों के बेसिस पर हम वोट मांगते हैं लोगों से तो एक तरह ऐसे पंजाब की जनता ने जलंदर की जनता ने और का जो यह नतीजह यह पंजाब का मूड है पूरे पंजाब का मूड इस तरह इसमें दिखाई देता है उन्होंने भगवंतमान साब के आमादमी पार्टी की सरकार के कामों पर ठपा लगाया है कि जी लगे रहो बहुत अच्छा काम कर रहे हो इसी तरह से करते रहो हम आपके स साथ हैं यह बहुत बड़ा मेसेज है तो जलंदर की जनता को मैं बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूं पंजाब की जनता का मैं बहुत दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूं बधाई देना चाहता हूं इसके लिए मैं थोड़े से आंकड़े आप ल जलंदर की लोकसभा सीट में नौ विधानसभाएं आती हैं उन नौ मेंसे हम केवल चार जीत पाए थे बाकी पांच कॉंग्रेस के पास चली गई थी तो ये इतना जबरदस्त कॉंग्रेस का गड़ माना जाता है कि नौ मेंसे चार ही हम जीत पाए उस वेव के अंदर भी पां अदमी पाटी जीती है केवल दो जलंदर सेंट्रल और जलंदर नौर्थ की सीटों पे हम थोड़ा पीछे हैं पिछली साल असेंबली का जो चुनाव था विधानसभा का उसमें हमें पूरे पंजाब में 42% वोट मिले थे लेकिन जलंदर में हमें बहुत कम वोट मिले हमें 28 परसेंट वोट मिले आज इसको हमने बढ़ा के हम लगबग 34% वोट पे हैं और जलंदर जीत रहे हैं पिछले बार असेंबली चुनाव में चार विधानसभाएं ऐसी थी शाकोट आदमपूर फिलौर और जलंदर नौर्थ जहां पे हम तीसरे नंबर पे थे आज इन चार म पर्षेंट में जलंदर नो जलंदर सीट से लोकसभा की सीट से हमें केवल धाई परसेंट वोट मिले थे आज हमें 34% मिले हैं और हम जीते हैं दूसरी पार्टियों ने बीजेपी ने एक नेता के अटवाल साब के बेटे चरण जीत सिंग अटवाल के बेटे को टिकेट दि ने परिवारवाद को हराया है और काम की राजनीती को वोट दिया है 2014 में आम आदमी पार्टी की चार सीटें थी लोकसभा में 2019 में एक सीट रह गई और फिर जब मान साब पंजाब के मुख्य मंत्री बने तो एक भी सीट नहीं में बची आज आम आदमी पार्टी की लोकसभा में एंट्री हो रही है एक सीट से एंट्री हो रही है और मैं समझता हूँ कि बहुत जल्दी आम आदमी पार्टी का लोकसभा के अंदर भहुमत भी होगा भगवान ने अगर चाहा और देश की जनता ने अगर चाहा तो आम आदमी पार्टी अब नैशनल पार्टी बन चुकी है तो एक लोकसभा ही ऐसी जगे थी जहां आम आदमी पार्टी की मौजूदगी नहीं थी अब वहां भी आम आदमी पार्टी की मौजूदगी हो गई है मैं फिर से पंजाब की जनता को जलंदर की जनता को बहुत बहु व्यक्त करता हूं कि बहुत बहुत धन्यवाजी जलंदर लोकसवा में जो बाइलेक्षन हुआ उसमें जो नतीजे आज आए वो आमादवी पार्टी के कामों पर लगबग 14 मेने भी हुए नहीं है सोला मार्च को हमने ओध ली थी सोला मई को कि चौदा मीने होंगे तो लगबग 14 मेने पुरानी सरकार के कामों पर पॉजिटिव मोहर लगाना बहुत बड़ी बात है जैसा कि हमारी पार्टी के सुप्रीमों अर्विंद केजरिवाल जी ने कहा कि हम धर्म की जात्पात की हंजाब में बनाए हैं 580 हम वहां स्कूल ऑफ एमिनेंस की बात कर रहे थे स्कूलों के नाम पर वोट मांग रहे थे हम वहां पर बिजली का बिल जीरो जो आया उसको आगे कैसे लेके जाना है ऐसी यह जारी रहेगा उसके लिए बिजली जो हमारा PSPCL है उसका बजट हमने पे कर दिया उस पर बोट मांग रहे थे हम इंफ्रसक्चर से जो है उसके नाम पर बोट मांग रहे थे हम बपारियों से बात कर रहे थे किसानों से बात कर रहे थे मजदूरों से बात कर रहे थे हर एक की भलाई की बात कर रहे थे इसलिए यह बहुत ही अच्छी बात है कि लोग पॉजिटिव राजनीती को पसंद करने लगें यह शुरुआ दिल्ली से हुई थी जब 28 सीटें आई थी फिर उसके बाद 67 आई उसके 63 आई तो अर्विन के रिवाज जी ने जो काफिला शुरू किया था रामलीला ग्राउंड से वो आज एक नेशनल पार्टी के रूप में बहुत बड़ा बन गया है 92 MLA हमारे पंजाब की विधान सवा में 63 MLA हमारे दिल्ली की विधान सवा में 5 MLA हमारे गुजरात की विधान सवा में 2 MLA हमारे गोवा की विधान सवा में 10 MP हमारे राज्य सवा में और आज के बाद एक MP हमारा लोगसवा में है तो नेशनल पार्टी बनने के बाद कोई ऐसी सभिधानिक संस्था नहीं है जिसमें हमारा योगदान जाज हमारा हिस्सा ना हो इस सभामादी पार्टी की टीम जो बलेंटियर जो अपने जेब से खर्चा करके घर से निकलते हैं और निकलके काफल के रूब में एक बड़ा रोड़ शो बना देते हैं तो यह उनकी जीत है अर्विन केजरिवाल जी ने बहुत टाइम दिया पंजाब के लिए और अलग लग भी गए हम और जितने भी वलंटियर और और सहबान थे उन सब की जीत है मैं जनोंने हमें मान सम्मान दिया हम पर फूलों की बर्षा की हम को अपने अपने कहीं न कहीं बुलाके मान सम्मान दिया हमारी इज़द की मैं उनको तो बदाई देना ही चाहता हूं दिल से लेकिन जनोंने हमको गालियां दी हमारे बारे में अपती जनक टिपनियां की अनाप्शना बोला परसनल लाइफ के बारे में उनको भी मैं कहता हूं कि वो भी उनका भला हो अब उनको शायद पता चल गया होगा कि ये बातें पुरानी हो चुकी हैं कि किसी पर कोई भी इल्जाम लगा दो ये हो गया वो हो गया लोग इस पर ध्यान नहीं देतें लोग ये चाहते हैं जी हमारे बच्चे को पढ़ाई अच्छी मिलेगी हमारे बच्चे को रोजगार मिल जाएगा हमारे बिजली का खर्चा कम हो जाएगा हमें बजर्गों का इलाज फ्री हो जाएगा लोगों लोगों को ये मुद्दे चाहिए शायद आने वाले दिनों में वो जो भटके हुए लोग हैं वो भी शायद अपनी जो है लाइन जो अपना एजंडा चेंज करें कि हमें ये एक दूसरे पर कीचर फैंकने वाली राजनीती की बजाए हमें की बातें करने चाहिए तो जब बानवे सीच जीत कर मुझे मंतरी का मुझे दायत्तुब दिया था अर्विंद केजरिवाल जी ने मुझे पर भरोसा किया था तब भी मैंने यह कहा था कि जीतने के बाद हमने को हैंकार नहीं करना है अभी तो हमारी जम्मेदारी बड़ी है और ज्यादा मेनस से काम करना है अब जलंदर वालों ने इतना मान समान किया जलंदर वालों ने इतना ब्रोसा किया उमीद और आस जगी है तो हमको और जम्मेदारी से काम करना होगा जलंदर को कैसे चमकाना है और हमारे पंजाब के शहरों को कैसे हमने चमका के पूरे आज जब जीत हुई मेरा होसला बहुत बढ़ गया क्योंकि हम लोग जब जाते थे अरविंजी रोड़ शो में जाते हैं हम यही को लोगों को कहते थे कि 11 महीने की एलेक्षन अगले साल इन दिनों में फिर कोड लगा होगा 2024 की एलेक्षन हो चल रही होगी बलके मार्च में ल को हाथ जोड कर वोट ना मांगने पड़े अगली बार हमारे काम और कामों के अधार पर जितना हमें समय मिला पारलियमेंट में जलंदर की वाज पंजाब की वाज बनके गूंजेगी यह मुझे उमीद है और आज लगबग साथ हजार मतों से जीतना और बाकी सभी कठे थे यह बीजेपी अकालीदल बीएसपी कॉंग्रेस यह सब कठे थे इनकी पीसी लग लग होती थी बस एक गंटा पीसी में गैप होता था कॉंटेंट सेम ही होता था एक दूसरे को देते थे कि यह अब तुम ले जाओ यह गालिया मैंने दिया यह अब तीन बज़े देते ना वो ही गालिया चार बज़े वो देते थे तो यह कठे मिलके लड़े तो लिकिन लोगों ने इन सब को नकार दिया और लोगों ने आमादवी पार्टी की जो सरकार है उसके वर्क कल्चर पर उसके इमांदारी के जो जो फत्वा है भी इमांदारी का फत्वा हमें दिया जलं और हम उनकी आविद्वा तरने की कोशिश करेंगे और हमारे जिम्मेदारी समझते हैं कि हम जलंदर के लोगों की उमीदों पर पूरा तर सके Alabama अब बहुत कमदोर कोई आपको जीनता हुआ नहीं पार्टी है अभी हमारा बोट में के जो हमें भी नहीं पता कौन है हम किसी सर्वे में नहीं आते हैं कोई नहीं क्यी मान रहा था कि 37 आ जाएंगी कोई नी मान रहा था बान्ण में आ जाएंगी तो हर क्यों संग्रूर में जो लोगों ने फैसला किया वो भी हम सर्माथ्य कर T son उनसे सीखा, तो आज हम उन कमियों को दूर करके जलन्दर में काम जाब है। उनको लगता था जी तो हमारी सीट है पक्की है लोगों को बोट देनी पड़ती है लेकिन अब ऐसा नहीं है तो बदल गया है दो इस सीट के जीतने के बाद लोग सभा में महारी परफॉर्मेंस और अच्छी हो जाएगी विदान सभा में हम हॉलरी हैं और इतना अच्छा काम करेंगे 2024 में तेरा में से तेरा सीटे जीते हैं हम अपनी मेहनत में कोई कमी नी छोड़ेंगे एक ही फेक्टर था वो था काम पिछले एक साल के अंदर मान साब के नित्रतों में पंजाब की आम आदमी पार्टी की सरकार ने जो काम किया है वो काम अपने आप में बोलता है हर चेतर के अंदर बिजली फ्री हो गई बिजली के पावर कट लगने बंद हो गए कोई सोच नहीं सकता था पहले 7-8-8 गंटे के साल बर पहले पंजाब में पावर कट लगते थे अब पावर कट नहीं लगते पंजाब के अंदर बिजली ठीक हो गई अब मोहला क्लिनिक बनने चालू हो गए सबसे बड़ी बात है कि law and order जो कहते थे इनसे संभलेगा नी बार्डर स्टेट है इनसे संभलेगा नी अब law and order बिलकुल स्टेबल हो गया वहाँ पे साल भर लगा हम लोगों को क्योंकि पिछली सरकारों का जो वो था वो हमने इनहरिट किया लेकिन अब law and order कि जो अमरित पाल का जो पूरा वो हुआ जितनी maturity के साथ मान साब ने उसको डील किया सब लोग इनकी तारीफ कर रहे है तो बहुत सारे काम एक साल के अंदर जितने काम हुए नौकरियां कितनी दी 39,000 सरकारी नौकरियां दे दी और आपको शायद यह नहीं पता जानके ताज्यूब होगा पिछले एक साल से इन्होंने देश भर के अंदर घूम घूम के पंजाब के लिए 40,000 करोड का इन्वेस्टमेंट शुरू हो गया है यह M.O.U. साइन नहीं हुए नौमली तो M.O.U. फरजी साइन होते हैं वहाँ पे भूमी पूजन चालू हो गया है फैक्टरियों का लगने का जमीने खरीद ली गई है नारियल फोड दिया गया है तो 40,000 करोड की इन्डस्ट्री लगने का इन्वेस्टमेंट यह लेके आए हैं जिसे धाई लाख बच्चों को नौकरी मिलेंगी तो जो काम है काम बोलता है वोई फैक्टर है वोई वाई फैक्टर है कहीं न कहीं शुरुआत करनी पड़ती है तो शुरुआत है वहाँ भी एक समय आएगा जब जीतेंगे अतरपरदेश में अभी कई जगे से नतीजे आ रहे हैं अभी मेरी संजे सिंग जी से बात हुई थी और काफी उत्साव वर्दक नतीजे हैं और मैं समझता हूँ कि जल्दी आम आदमी पार्टी जो है उत्तरपरदेश के अंदर भी अपनी छाप छोड़ेगी इसलिए उन्हें सोचना पड़ेगा कि ये सारे पहतरे चलते नहीं है काम करो काम तो करते नहीं है वो तो बिना काम किये उल्टे सीधे उस पर लड़ते हैं और वो चलता नहीं है जनता जो है जनता काम मांगती है थैंक यू